नमस्कार मित्रों, Elwin classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। हम लोग लोकसभा चुनाव से जुड़े हुए विभिन्न रोचक मुद्दों के साथ रोज उपस्थित होते हैं। आज हम बात करेंगे कि क्या जो अनिवासी भारतीय है, NRI, अप्रवासी भारतीय भी जिनको कहते हैं, क्या उनको मत देने का अधिकार है? अगर मत देने का अधिकार है तो किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा वो मत देने के अधिकारी हैं? क्या क्या योग्यताएं रखनी चाहिए उनको? वो मत, जो मतपत्र होता है उसमें अपना नाम कैसे जुड़वा सकते हैं, उसके लिए क्या प्रावधान है? आज तमाम मुद्दों पर आइए हम बात कर लेते हैं। साथ ही साथ आज की कक्षा में हम बात करेंगे कि service voter कौन होते हैं। क्या आपने service voter के बारे में सुना था? अगर सुने हो तो अच्छी बात है, नहीं सुने हो तो आइए इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आज हम बात करेंगे क्या अप्रवासी भारतीय मतदान के अधिकारी हैं और service voter कौन होता है। आइए सभी मुद्दों पर बात करते हैं। NRI नॉन रेजिडेंशियल इंडियन मतलब अनिवासी भारतीय को मतदान का अधिकार है। NRI किसे कहते हैं? आइए NRI किसे कहते हैं इस पर बात कर लेते हैं। जो लोग भारत छोड़कर विश्व के दूसरे देशों में जा बसे हैं उन्हें प्रवासी या अनिवासी भारतीय कहते हैं। वो वो लोग उस देश की नागरिकता नहीं लिए होते हैं जिस देश में रहते हैं। रहने का उद्देश्य नौकरी, व्यापार या शिक्षा ग्रहण करना हो सकता है। विश्व के लगभग 210 देशों में एक करोड़ तीस लाख इकसठ हजार सात सौ अस्सी अनिवासी भारतीय रहते हैं। मंत्रालय, विदेश मंत्रालय के मुताबिक सबसे अधिक अप्रवासी यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात में रहते हैं। उसके बाद अमेरिका का नंबर आता है। अब बात कर लेते हैं क्या NRI को मतदान देने का अधिकार है। रेजिडेंशियल इंडियन अप्रवासी भारतीय या अनिवासी भारतीय को मतदान का अधिकार है। सरकार ने लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन जो था उसमें संशोधन किया। लोक प्रतिनिधित्व संशोधन अधिनियम 2010 में भारत के ऐसे नागरिकों को मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज कराने का अधिकार मिला जो किसी दूसरे देश में पढ़ाई, रोजगार या किसी अन्य और वजह से रह रहे हैं। मतलब लोक प्रतिनिधित्व संशोधन अधिनियम 2010 में हुआ और भारत सरकार ने ऐसे लोगों को मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए कहा कि जो भारत के अलावा किसी अन्य देश में रहते हो जिनका लेकिन उस देश की उनके पास नागरिकता नहीं है। रहने का उद्देश्य कुछ भी हो सकता है, शिक्षा हो सकता है, पढ़ाई हो सकता है, रोजगार हो सकता है या कोई और कारण हो सकता है, लेकिन वहां उन्होंने नागरिकता अपनी नहीं ली हो। 1 जनवरी 2010 को 18 वर्ष की आयु पूरी कर चुके NRI अपने निर्वाचन क्षेत्र से मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं। 1 जनवरी 2010 को अगर किसी अनिवासी प्रवासी भारतीय की उम्र 18 वर्ष हो गई है तो वह भारतीय मतदाता सूची में अपना नाम जुड़वा सकते हैं।
लेकिन इसके लिए उनके पासपोर्ट में भारत में उनका निवास स्थान का उल्लेख होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि भारत में उनका निवास स्थान का उल्लेख ना हो और पासपोर्ट भारतीय हो तो ऐसे लोगों का मतदाता सूची में नाम नहीं जोड़ा जाएगा। लेकिन ऐसे भारतीयों का, ऐसे प्रवासी भारतीयों का, अनिवासी भारतीयों का नाम मतदाता सूची में जोड़ा जाएगा एक जनवरी 2010 से, जिनकी उम्र 18 वर्ष हो गई हो एक जनवरी को, और भारत में कहीं वह उनका स्थान नियत हो, निवास स्थान का उल्लेख हो उनके उस पासपोर्ट में। NRI के लिए मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए क्या किया जाता है? NRI को मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज करवाने के लिए फॉर्म सिक्स ए भरना होता है। फॉर्म भरकर संबंधित निर्वाचन पंजीकरण अधिकारी को डाक के जरिए भेजा जा सकता है। भारतीय दूतावासों में यह फॉर्म फॉर्म सिक्स ए निःशुल्क भी मिलता है। अब तो ऑनलाइन व्यवस्था भी की जा चुकी है। मतदाता सूची में नाम आने के बाद NRI मतदाता को पासपोर्ट के साथ पोलिंग बूथ पर उपस्थित होना होता है। अभी NRI के लिए डाक के जरिए मतदान, भारतीय मशीनों में मतदान था, ऑनलाइन मतदान का कोई प्रावधान नहीं था। अभी तक अनिवासी भारतीयों के लिए, प्रवासी भारतीयों के लिए ऑनलाइन मतदान का कोई प्रावधान नहीं है। आइए अब बात कर लेते हैं Service Voter किसे कहते हैं। पीआईबी में छपी रिपोर्ट का हवाला देते हुए हम आपको यह जानकारी दे रहे हैं कि केंद्रीय बलों में काम करने वाले शस्त्र एक्ट और सरकारी अधिकारी, शस्त्र एक्ट और सरकारी अधिकारी जो देश के बाहर दूतावासों में तैनात हैं, उन्हें Service Voter के तौर पर वर्गीकृत किया जाता है। केंद्रीय बलों में काम करने वाले ऐसे अधिकारी जो दूतावासों में तैनात हैं, उनको Service Voter के तौर पर हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ India के द्वारा वर्गीकृत किया गया है। Service Voter के लिए ऑनलाइन नामांकन का प्रावधान है और इन्हें ईटीपीबीएस, ईटीपीबीएस के जरिए मतदान की सुविधा प्राप्त है। ईटीपीबीएस क्या होता है? ईटीपीबीएस मतलब elect, electronically transmitted postal ballot system के जरिए मतदान की सुविधा प्राप्त है। 2019 का जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उसमें ईटीपीबीएस का उपयोग करके अठारह लाख दो हजार छह सौ छियालीस मतदान इलेक्ट्रिक रूप से प्राप्त हुए थे, जिनमें दस लाख चौरासी हजार दो सौ छाछठ ई पोस्टल मिले थे। ये रही बात Service Voter किसे कहते हैं। उसके बाद क्या NRI को मतदान देने का अधिकार है, कब यह अधिकार मिला, कैसे वो मतदाता सूची में नाम जुड़वा सकते हैं, क्या ऑनलाइन वो लोग भी वोट दे सकते हैं, इन तमाम महत्वपूर्ण बातों पर हम लोगों ने बात किया। आपको हमारी कक्षाएं कैसी लगती हैं कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर दीजिएगा। पुनः नई कक्षा के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।